Assalamu alaikum, मैं हूँ आपका दोध सामिर कान, आज मैं आपके लिए वीडियो लाया हूँ राउटिंग इंफरमेशन प्रोटोपोल की, जिसे हम रिप भी करते हैं, और इसके साथ साथ मैं आपको रिप वर्जिन 1 और रिप वर्जिन 2 का डिफिनस भी भी होता हूँ गा, इस तो शुरू करते हैं हम अपनी second slide ले, तो routing information protocol, routing information protocol जो होता है, वो IGP family से block करता है, IGP family, IGP family interior gateway protocol, ऐसा protocol जो होते हैं, जो कि same autonomous number या एक ही organization में काम कर रहे होते हैं, ठीक है, ये एक ही organization में काम करने वाला protocol है, ठीक है, इसके इलावा, ये dynamic protocol है, dynamic protocol, दो किसम के protocol आउटर, वर्क कर रहे होते हैं, static protocol, dynamic protocol, जो rip है, या OSPF है, या EIGRP है, वो dynamic protocol है, dynamic protocol, ऐसे protocol होते हैं, जो आपस में updating का रहे होते हैं, sharing का रहे होते हैं, आपस में information dynamically, इसके इलावा, जिन में administrative work जो होता है, वो बहुत कम हो जाता है, और इसके इलावा, इनको use करना बहुत आपसान है, इसके इलावा, dynamic protocol में, there is no need to know the network destination, ठीक है, यह होते हैं, dynamic protocol, इसे करना, यह distance vector, जो rip है, वो एक distance vector के तोर पे काम कर रहा होता है, मिनके shortest path दिखता है, कि मैंने एक packet जो है, वो send करना है, वो सबसे कम से कम फासले पे, या कम से कम hopes use हो, और मेरा packet जो ह होते है, वो एक destination तक पहुंचाए, तो इसमें कम से कम जो, जो hop counts होते हैं, वो 15 तक होते हैं, इसके 0 से 14 या 15 तक total होते हैं, hop counts हो, hop है, वो basically routers है, अगर हमने एक, एक information, एक destination तक पहुंचानी है, एक package एक destination तक पहुंचाना है, हमने भेजना है, तो क्या होगा, कि हमने, उसमें router जो है, वो check करेंगे, protocol चेक करेंगा, कि इसके अंदर कितने hope counts आते हैं, फिर जाकि वो इस package जो है, अपनी destination तक पहुंचेगा, अगर फर्स करें, कि वो जो router ह उसके अंदर आ रहे हैं, उस route में 15 से अबा हुआ है, तो यह protocol जो है, वो invalid हो जाएगा, यह valid नहीं है तब, इसके इलावा यह, इसका AD, AD size जो है, administrative size है, वो 120 तक होता है, अगर फर्स करें, कि यह अगर आपके network में, एक EIGRP भी protocol चार रहा है, और RIP भी चार रहा है, लेकिन E AD size है, वो 90 है, और जो RIP का AD size है, वो 120 है, तो क्या होगा कि package जो है, जो router है, वो automatic shift हो जएगा EIGRP पे, क्योंकि उसका AD size है, वो 90 है, कम से कम जो route है, belief timing या बलीव route है, वो आपका 90 है, तो इस वज़ए से वो automatic जो router है, वो आपके protocol को RIP से खतम करके, आपके EIGRP पे शिप्त कर कर देता है, और EIGRP रन होना शुरू हो जाता है, आपके system में, इसके इलावा, यह RIP जो है, वो slow network convergence करता है, slow network convergence mean के आपकी जो router के, जो neighbor router के साथ, आपस में coordination हो रही होती है, या packet data send or receive हो रहा होता है, वो बहुत ही slow हो रहा होता है, बहुत ही slow हो रहाता है, बहुत ही slow हो रह time 30 seconds होता है, 30 seconds के दोरानिये में यह आपस में information share का रहे होते हैं, update होते होते हैं, आपस में neighbor router के साथ, इसी तरह, इसी तरह यह इसका जो flush time है, 240 seconds है, flush जैसा के नाम से भी जाहिर हो रहा है कि अगर तो एक information दूसरे router तक 240 seconds तक ना जाए, तो जो router होता है, वो अपने table से, routing table स इसकी information flush कर देता है, खतम कर देता है, ठीक है, एक और timer होता है, जिसे हम कहते हैं, जिसे हम कहते हैं, invalid time, वो 180 seconds होता है, ठीक है, ठीक है थो 180 seconds होता है, जो invalid होता है, कि 180 seconds तक अगर तो इसके पास information पहुंच जाए, तो ठीक है, नहीं, अगर 180 seconds तक ना information पहुंचे, तो वो कहत थीक है इसी तरह मैं आगे शुरू करते हैं difference between rip version 1 और rip version 2 इसके difference क्या है तो देखें अब जो रिप 1 है वो broadcasting करता है जब जो रिप 2 है वो multi-casting करता है जो रिफ वन है, ब्रॉड कास्टिंग आपको पता है, as you know, कि जो ब्रॉड कास्टिंग हमारे राउटर के लिए, हमारे नेटवर्क के लिए बहुत ही खतरनाग है, कि हम हमारी इंफार्मेशन किसी आगे हैकर के फार ना पहुंच सके, तो इस वज़ा से हम ब्रॉड कास्टिं तो करना ही नहीं चाते हैं, तो इसी तरह जो रिफ टू है, वो मल्टिंग कास्टिंग करता है, ठीक है, जो रिफ वन था, वो ब्रॉड कास्टिंग करता था, हमारे नेटवर्क में जो थे, हैडर्स आ जाते हैं, जिसके वज़ा से हम उसको नहीं यूज करते हैं, तो हम मु वीडियो को अपनियो होती है जैसे ही आप टाइप आपनी तो तो हम यह देखना चाहते हैं वह वीडियो कि आगा तिया को उस गुरूम में आपका देती है凶्व आप उसके साथ सा उसी गुरूम में बैठ रह क्यों आप पी चलते हैं यह होती है मल्टिकांसी ठीक है अगे आप जाते हैं जिब 1 में नो अथंटिकेशुन ठीक है नो अथन्टिकेशन हम जिप वण में अथन्टिकेशन नहीं होती जबके रिप 2 में अथन्टिकेशन होती है जैसे Md5 रथ या encryption ठीक है Md5 encryption और इसी तरह मैं आपको बताता चलू रिप 1 में class full होती है और जो रिप 2 है वो class less है ठीक है रिप 1 जो class full है वो यह के हमारी जो सबनेटिंग हो रही होती है यह सबनेटिंग को सपोर्ट नहीं करता है जबके रिप 2 है वो कलास लेस या classless inter domain routing को support नहीं करता रिप 1 जबके रिप 2 है वो VLSM Allsider को support करता है तो दोस्तो ये था रिप 1 का थोड़ा सा detail के साथ आपको guide करना और दोस्तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो please kindly share कीजिएगा subscribe कीजिएगा thanks for watching और अपनी नेक्स वीडियो में आपके लिए इसकी रिप की configuration packet tracer के लेके आँगा तब तक के लिए अलाहाफेज फी आमानला